तो हम पढ़ेंगे अभी कि Arthropod से जितनी भी बीमारियाँ होती है उन सब बीमारियों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात आता है एनाफिलिस मॉस्किटो। तो इसके लिए हमारे पास एक निमोनिक है कि Anna aunty is a milf. तो इसका एम ले लो तो एम से हो गया मलेरिया और एफ से ले लो फाइलेरियासिस, ठीक है। क्यूलेक्स मॉस्किटो के लिए भी हमारे पास एक निमोनिक है, ठीक है, बहुत ही बेकार निमोनिक है। तो जैपनीज एंसेफेलाइटिस हो गया और वेस्ट नाइल फीवर हो गया। एडीज़ मॉस्किटोज की बात करें तो उसके लिए ये निमोनिक है, एडीजी को डेंगू, चिकनगुनिया और पीलिया हो गया। तो येलो फीवर हो गया, डेंगू हो गया, चिकनगुनिया हो गया, फाइलेरियासिस हो गया और जीका हो गया। हाउस फ्लाई जो होता है वो टाइफाइड कोज कराता है। सैंड फ्लाई के लिए ये हो याद रखना काली रेत, रेत मतलब सैंड, काली मतलब कालाजार, कालाजार कोज कराता है विसरल लेशमैनियासिस। सेट्सी फ्लाई की बात करें तो देखो when sun set we go for sleeping, तो ये स्लीपिंग सिकनेस कोज कराता है। और अफ्रीका के लोग बहुत सारा सोते हैं इसीलिए वो इतनी तरक्की नहीं करते हैं, तो इसे कहते हैं हम अफ्रीकन ट्रिपेनोसोमियासिस भी कहते हैं। लाओस की बात करें तो ये एपिडेमिक टाइफस, ट्रेंच फीवर और रिलैप्सिंग फीवर भी कोज कराता है। ब्लैक फ्लाई की बात करें तो ये ऑन्कोसीरियासिस कोज कराता है। किसिंग बग जो होता है वो ट्राई एटमिनेट होता है, रिडोविक बर्ड भी कहते हैं, तो ये चेगस डिजीज या अमेरिकन ट्रिपेनोसोमियासिस भी कहते हैं इसको। एक होता है सॉफ्ट टिक जो कि आगरा में मिलते हैं। आगरा में ही क्यों मिलते हैं तो क्यू फीवर क्यों कराते हैं। हार्ड टिक जो होता है, हार्ड चीज़ें तो कहाँ मिलती है, फॉरेस्ट में मिलता है, तो कायानुसुर फॉरेस्ट डिजीज़ हो गई और ये एक्सोडस स्पीशीज़ होती है। हार्ड टिक हो गया, सॉफ्ट टिक हो गया। ट्रोम्बिक्यूलिड माइट स्कर्ब टाइफस में मिलता है और इची माइट स्केबीज के अंदर देखने को मिलता है। तो ये सब क्या है, Arthropod borne disease.